हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम क्लास थर्ड की English worksheet नंबर 62 करेंगे। डेट है इसकी 4 सितंबर 2021 और ये worksheet आपके टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड के unit one the magic garden story से ली गई है। So students, the magic garden ये आपका English के बुक का चैप्टर है और इस चैप्टर की वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। डिस्क्रिप्शन में इस चैप्टर की वीडियो है, आप वहाँ जाकर इस चैप्टर को ज़रूर देख लीजिए, जिससे आपको अच्छी तरीके से चैप्टर समझ आ जाए और worksheet करने में आसानी रहे। ठीक है स्टूडेंट्स, और डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो की लिंक है, ज़रूर जाइए और उसे देख लीजिए। आइए अब आज की worksheet को शुरू करते हैं। Hello my dear children, what a beautiful day it is to revise the magic garden. तो हेलो प्यारे बच्चों, आज कितना अच्छा दिन है MAGIC GARDEN वाली जो स्टोरी है उसे पढ़ने का, तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ओके, तो आइए अब यहाँ पर आपको क्या सिखाया गया है आज की worksheet में, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स के बारे में। Read the following sentences carefully. सबसे पहले हम इन वाक्यों को अच्छी तरीके से पढ़ेंगे। We love the little children, हमें छोटे बच्चे पसंद हैं। One sunny morning the flowers were talking to the birds. एक गर्मी वाली मॉर्निंग में जो फ्लावर्स थे वो बर्ड्स से बातें कर रहे थे। The word little is telling us more about children. Similarly, the word sunny is describing morning. तो जो लिटिल वर्ड है यहाँ वो बता रहा है कि बच्चे कैसे हैं, छोटे हैं। लिटिल का मतलब होता है छोटे। सिमिलरली इसी की तरह जो सनी शब्द है वो हमें बता रहा है सुबह के बारे में कि सुबह कैसी है, सनी है। तो ऐसे वर्ड्स को हम क्या बोलते हैं, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स, जो किसी के बारे में किसी नाउन को डिस्क्राइब करें। लाइक like, अगर मैं आपसे बोलूं Ram is a good boy, तो यहाँ पर मैं राम को क्या डिस्क्राइब कर रही हूँ, राम के बारे में मैं डिस्क्राइब, डिस्क्राइब कर रही हूँ कि वो गुड है, वो अच्छा है। Ram is a good boy, यानी राम कैसा है, गुड है। तो यहाँ पर जो गुड होगा वो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स होगा, ठीक है, डिस्क्राइबिंग वर्ड होगा। अब देखिए, अब यहाँ पर हम थोड़े क्वेश्चंस करेंगे तो आपको और अच्छी तरीके से यहाँ पर ये डिस्क्राइबिंग वर्ड्स समझ आएँगे। Now let us underline the describing words in the sentences given below. अब हमें डिस्क्राइबिंग वर्ड्स को अंडरलाइन करना है इन वाक्यों में। Describing word tell us something more about the noun like its quality, its color, its shape, its size and etcetera. One has been done for you. तो देखिए, एक डिस्क्राइबिंग वर्ड क्या करता है, किसी भी चीज़ को डिस्क्राइब करता है, किसी भी चीज़ की विशेषता बताता है। अच्छा, आपने हिंदी में विशेषण पढ़े होंगे, English में उन्हीं को हम लोग डिस्क्राइबिंग वर्ड्स बोलते हैं। तो किसी भी चीज़ की विशेषता बताना, जैसे कि लिए वो कैसा है, उसका रंग कैसा है, उसका साइज़ कैसा है, उसका शेप कैसा है। ठीक है, तो आइए देखते हैं। फर्स्ट है द एप्पल इज़ रेड. जो सेब है वो कैसा है, रेड है। तो यहाँ पर देखो सेब कैसा है, उसकी क्या विशेषता बताई जा रही है कि वो लाल है, रेड है। तो रेड पर आप लोग अंडरलाइन करेंगे। Let me zoom it, मैं जूम कर लेती हूँ उसको।
सेकेंड देखिए I have a blue bag मेरे पास एक नीला बैग है। तो अब यहाँ पर बैग की क्या विशेषता बताई जा रही है? वो कैसा है? नीला है। तो यहाँ पर ब्लू हो गई हमारी describing word. Manjeet has a new pen Manjeet के पास नई पेन आई है। तो अब यहाँ पर पेन की क्या विशेषता बताई जा रही है? पेन कैसी है? न्यू है, यानी नई है। तो ये न्यू हो गया describing word. The cheetah runs fast जो चीता है वो कैसा भागता है? यहाँ पर क्या बताया जा रहा है? फास्ट भागता है। तो फास्ट हो गया यहाँ describing word. It is a tall tree ये एक लंबा पेड़ है। तो यहाँ पेड़ के बारे में क्या बताया जा रहा है कि वो लंबा है। तो यहाँ पर लंबा है एक डिस्क्राइबिंग वर्ड। ठीक है, जब भी आपके पास कोई सेंटेंस आए और उसमें पूछा जाए कि डिस्क्राइबिंग वर्ड्स पे अंडरलाइन करो या डिस्क्राइबिंग वर्ड कौन सा है, तो आप सबसे पहले ये ध्यान कीजिए कि उसकी क्या विशेषता बताई जा रही है। ठीक है, फिर उस पर आप अंडरलाइन कीजिए। Look at the pictures given below. अब सेकंड क्वेश्चन है पिक्चर्स का, आपको यहाँ पर पिक्चर्स देखनी है। Choose the appropriate describing word for each picture from the hint box, write it in the space given, one has been done for you. तो हर पिक्चर के लिए आपको एक अच्छा सा और डिस्क्राइबिंग वर्ड चुनना है जो कि इस हिंट बॉक्स में दे रखे हैं उनमें से। तो देखिए पहला क्या है, ये स्माइल कर रहा है, खुश हो रहा है, तो यहाँ पर हैप्पी इसके लिए चूज़ कर लिया हमने। ये आइसक्रीम कैसी है? ठंडी है, तो हम इसके लिए कोल्ड चूज़ कर सकते हैं। कोल्ड का मतलब क्या हो जाता है? ठंडा। तो कोल्ड देखो मैंने इनके सामने ऑलरेडी लिख रखे हैं, आप इनको लिख लीजिएगा। ओके, उसके बाद ये एलिफेंट कैसा होता है? बिग होता है। तो ये जो बिग है वो एलिफेंट के लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं कि वो बड़ा होता है। ये है एक बॉल। बॉल कैसी है? राउंड है, गोल है एकदम। तो राउंड हम बॉल के लिए यूज़ कर सकते हैं। सन कैसा है? सनी है। और ये जिराफ कैसा है? यहाँ पर जिराफ नहीं आएगा, यहाँ पर आ जाएगा टॉल। जिराफ कैसा होता है? टॉल होता है। ठीक है, तो इसके सामने आप लोग टॉल लिखेंगे। बाय मिस्टेक यहाँ पर मैंने जिराफ लिख दिया, यहाँ टॉल आ जाएगा। ओके, सो इस तरीके से आप इसका, इस worksheet को पूरा करेंगे। जिराफ कैसा होता है? लंबा होता है, टॉल होता है। ओके, तो आज की worksheet यहीं हो जाती है फिनिश। आई होप आपको समझ आई होगी। अगर आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.